राम राम किसान भाइयों, हमारे YouTube channel kishan_samadhan में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। किसान भाइयों, धान की खेती के लिए जो बीज का उपचारण और बीज तैयार करना, नर्सरी तैयार करना, बुआई विधि, इसके लिए जून माह सबसे सर्वोत्तम माना जाता है। जून के बाद अगर धान की खेती की शुरुआत की जाए तो काफ़ी लेट हो जाता है। तो किसान भाइयों, इस माह में हम अपना नर्सरी तैयार कर सकते हैं या बुआई की शुरुआत कर सकते हैं। जून के और 15 जुलाई के आसपास लास्ट तक के हमको धान की खेती की तैयारी करनी होती है। तो किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी पद्धति, धान खेती की एक ऐसी विधि के बारे में जानकारी दे रहे हैं जिससे आपको पानी की मात्रा भी कम लगेगा और उससे जो मेहनत की लागत होता है, मजदूरी की लागत, वो भी आपको कम लगने वाला है। तो चलिए किसान भाइयों, अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। किसान भाइयों, धान की कम खर्च में ज़्यादा उत्पादन और बम्पर उत्पादन के लिए किसान भाइयों ये एक बोता विधि है। बोता विधि में किसान भाइयों अक्सर उपयोग किया जाता है कि 10 लगभग लगभग 40 किलो 50 किलो धान का छिड़काव किया करते थे। लेकिन किसान भाइयों, आप उतने धान का छिड़काव ना करें। इसके लिए आप कोई भी हाइब्रिड किस्म की धान ले सकते हैं, जैसे वी एन आर का तेईस पचपन है, आप एडवांटा का सत्तासी चवालीस, ऐसे बहुत से किस्मों के धान होता है, जैसे बायर का आप चौंसठ चवालीस ले सकते हैं। इस तरह से कई किस्म की जो हाइब्रिड धान है उसको 10 से 12 किलो आप प्रति एकड़ की दर से ले लीजिए। उसके बाद उस धान को आप एक एक प्रति एकड़ 10 से 12 किलो धान को बराबर मात्रा में सभी तरफ छिड़काव कर दें। उसके बाद आप उसमें हल से या अपने ट्रैक्टर से अच्छे से जुताई कर दें। किसान भाइयों, इससे क्या होगा कि सभी क्षेत्र में अच्छे से धान उग जाएगा। उगने के बाद किसान भाइयों उसमें कुछ नहीं करना है, उसमें पानी चलाते रहें अगर बारिश हो नहीं हो रही है तो। उस अब इस विधि से आप लोगों को बता दूं, जो रोपा विधि है, रोपा विधि में आपको खर्च की बहुत ज़रूरत पड़ता है, क्योंकि नर्सरी तैयार करो, उसके बाद उसको प्लांटेशन में आपको एक्स्ट्रा खर्चा, खाद डालने में एक्स्ट्रा खर्चा, तो वो सब खर्च इस विधि से काफ़ी बच जाता है। और आपको जो रोपा विधि से जितने उत्पादन होता है उसके लगभग आपको इस बोता विधि से भी उत्पादन होने वाला है। तो किसान भाइयों, उसके बाद क्या करना है कि जैसे ही 30 दिन, 35 दिन या 25 से 40 दिन के आसपास की धान हो जाए तो उसमें आपने खेत में पानी भरपूर मात्रा में डाल लें। और जो जिस जगह पर कहीं पर अगर धान कम ज़्यादा ऐसा दिख रहा है तो उस जगह का धान उखाड़ करके हम उस जो खाली ज़मीन रहेगा, जिस जगह में खाली रहेगा, धान की पौधा नहीं रहेगा, वहाँ उसको ला करके प्लांटेशन कर देंगे। तो इससे क्या होगा कि सभी तरफ बराबर मात्रा में धान की हो जाएगा। अब आप देखिएगा किसान भैया, समय समय पर यूरिया और खाद, डीएपी खाद, गोबर खाद की मात्रा आप लोगों को डालते रहना है और जो भी बीमारी है उसका रोकथाम करना पड़ेगा। इससे क्या होगा कि आपको जो रोपा विधि से उत्पादन होने वाला है वो भी आपको काफ़ी मात्रा में अच्छा उत्पादन इस विधि से, बोता विधि से मिलने वाला है।
किसान भाइयों, बोता विधि से अगर उत्पाद प्रति एकड़ उत्पादन की बात करें तो 25 से 28 क्विंटल तक प्रति एकड़ अगर आप जिस जैसे मेहनत आप रोपा विधि से करते हैं उसी मेहनत आप इस विधि से बोता विधि से करें तो उतने आपके उत्पादन 25 से 30 क्विंटल के आसपास आपको उत्पादन जरूर मिल सकता है। तो किसान भाइयों, इस विधि को जरूर उपयोग करके देखिएगा एक बार।